महाकुंभ 2025 को दिव्य एवं भव्य बनाने तथा प्रयागराज के स्टेक होल्डर्स के सुझावों को महाकुंभ कार्ययोजना में सम्मिलित करने के दृष्टिगत मंडलायुक्त विजय विश्वास पंत एवं अपर पुलिस महानिदेशक भानु भास्कर की अध्यक्षता में एक विशेष कार्यशाला का आयोजन शनिवार को Allahabad मेडिकल एसोसिएशन सभागार में किया गया।
कई एक बड़ा स्पेक्ट्रम लोगों से जो इस तरह से विध्वंसकारी काम करते थे और आतंकवाद का साथ देते थे, उनसे जब पूछा गया, बार बार पूछा गया कि आप लोगों ने इस जगह को क्यों चिन्हित किया, दूसरी जगह को चिन्हित क्यों नहीं किया, आपने न्यूयॉर्क में जाके क्यों प्लेन को क्रैश किया, आपने किसी और संस्थान में जहां पर प्लेन था उसे क्यों नहीं क्रैश किया, या इसी तरह से आपने बॉम्बे को क्यों चुना, किसी और संस्था को क्यों नहीं चुना।
महापौर गणेश केसरवानी ने बतौर मुख्य अतिथि कुंभ की परंपरा पर प्रकाश डालते हुए महर्षि वाल्मीकि तथा यज्ञ करते हुए ब्रह्मा जी की प्रतिमा लगाने, कुंभ की संस्कृति को दर्शाते हुए एक वैदिक उद्यान का निर्माण कराने, हेरिटेज मोहल्लों के रूप में शहर के कुछ पुराने मोहल्लों को विकसित करने, एयरपोर्ट के बाहर प्रयाग का महत्व दर्शाती हुई प्रतिमा लगाने, बस अड्डों को शहर के बाहर शिफ्ट करने तथा मनकामेश्वर मंदिर के बाहर एक द्वार बनाने का सुझाव दिया।
उन्होंने दो तीन चीजें बड़ा बताई, क्योंकि कोई भी आतंकवादी कोई काम करता है उसके पहले बहुत तैयारी करता है।
जिलाधिकारी संजय कुमार खत्री ने महाकुंभ की रूपरेखा का वर्णन किया। तत्पश्चात नगर आयुक्त चंद्रमोहन गर्ग ने प्रयागराज को देश की सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट सिटी एवं स्वच्छ शहर के रूप में विकसित करने के लिए बनाई गई कार्य योजना प्रस्तुत की। उन्होंने सूखे कचरे के निस्तारण के लिए 2 स्थल नैनी एवं झूंसी में 20 मीटर टन क्षमता तथा 3 स्थलों पर 150 मीटर टन के MRF के संचालन का कार्य अक्टूबर 2024 तक तथा गीले कचरे के निस्तारण के लिए 200 मीटर टन क्षमता के बायो CNG plant की स्थापना का कार्य अगस्त 2024 तक तथा 15 मीटर टन क्षमता के बायोगैस प्लांट की स्थापना का कार्य जुलाई 2024 तक पूर्ण कराने का आश्वासन दिया।
तो कई एक बड़ा स्पेक्ट्रम लोगों से जो इस तरह से विध्वंसकारी काम करते थे और आतंकवाद का साथ देते थे, उनसे जब पूछा गया, बार बार पूछा गया कि आप लोगों ने इस जगह को क्यों चिन्हित किया, दूसरी जगह को चिन्हित क्यों नहीं किया, आपने न्यूयॉर्क में जाके क्यों प्लेन को क्रैश किया, आपने किसी और संस्थान में जहां पर प्लेन था उसे क्यों नहीं क्रैश किया, या इसी तरह से आपने बॉम्बे को क्यों चुना, किसी और संस्था को क्यों नहीं चुना।
घाटों के सौंदर्यीकरण के संबंध में नगर क्षेत्र के 21 घाटों में से 8 के सौंदर्यीकरण हेतु DPR तैयार किया जा रहा है। प्रयागराज विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष अरविंद कुमार चौहान ने बताया कि यहां एक विशाल कल्चरल कॉम्प्लेक्स, त्रिवेणी पुष्प का नवीनीकरण एवं उच्चीकरण, योगा एवं वेलनेस सेंटर, चार धाम के मंदिरों की प्रतिमूर्तियां, संगम आई वॉच टावर तथा लोगों के मनोरंजन हेतु अन्य रिक्रिएशनल गतिविधियों की व्यवस्था कराने का कार्य कराया जाएगा।
उन्होंने दो तीन चीजें बड़ा बताई, क्योंकि कोई भी आतंकवादी कोई काम करता है उसके पहले बहुत तैयारी करता है।
महाकुंभ 2025 के क्रियान्वयन के लिए प्रयागराज शहर के सभी विभिन्न संगठनों, हितकारीगण सभी के पदाधिकारियों के साथ विस्तृत चर्चा हुई है। पहले नगर निगम द्वारा अपनी कार्ययोजना प्रस्तुत की गई, प्राधिकरण द्वारा शहर के सौंदर्यीकरण, टूरिज्म प्रोजेक्ट्स के प्रस्तुतिकरण किया और मेला प्राधिकरण द्वारा समेकित कार्ययोजना प्रस्तुत की गई। हमारे सभी वरिष्ठ अधिकारीगण, मंडलायुक्त, ADG महोदय, पुलिस आयुक्त महोदय, महापौर जी, सभी ने अपना वक्तव्य रखा और सभी संगठन के पदाधिकारियों ने द्वारा सुझाव दिया, जिसको सूचीबद्ध किया गया है और आगे योजनाओं में उसको सम्मिलित करते हुए, अंगीकार करते हुए क्रियान्वयन किया जाएगा। शासन की मंशानुरूप सभी परियोजनाओं को गुणवत्तापूर्ण, चरणबद्ध रूप से, समयबद्ध रूप से पूर्ण किया जाएगा। Thank you.
इसके अतिरिक्त नवाब यूसुफ रोड, MG मार्ग, सरदार पटेल मार्ग, चंद्रशेखर आजाद पार्क के तालाब, प्रयागराज फोर्ट एवं कुछ प्रमुख फ्लाईओवरों पर फसाड लाइटिंग तथा शहर के प्रमुख चौराहों एवं उपयुक्त स्थानों पर सोलर ट्री की स्थापना, सौंदर्यीकरण एवं वहां पर म्यूरल्स लगाने का कार्य कराया जाएगा।
स्पेक्ट्रम का साथ और इस तरह से तो कई एक बड़ा स्पेक्ट्रम लोगों से जो इस तरह से विध्वंसकारी काम करते थे और आतंकवाद के साथ देते थे, उनसे जब पूछा गया, बार बार पूछा गया कि आप लोगों ने इस जगह को क्यों चिन्हित
अक्षयवट, पातालपुर, सरस्वती कूप एवं भारद्वाज आश्रम को और भव्यता देने के दृष्टिगत वृहद सौंदर्यीकरण भी कराया जाएगा।